So welcome back guys, और इस video में हम लोग EVE-NG के अंदर इमेजेस डिप्लॉयमेंट को लेकर सीखेंगे। वैसे यहाँ पर आप देख सकते हो मैं EVE-NG की वेबसाइट में ही हूँ और यहाँ पर एल टू एल थ्री हर स्विचेस के लिए कुछ प्रॉपर नेम लिखा हुआ है और बहुत सारी चीज़ें हैं। कोई भी इमेजेस आप डिप्लॉय करते हो तो आपको इस कमांड से क्या करना होता है, परमिशन को फिक्स करना होता है, जो कि आपको उस पर्टिकुलर इमेज का एक्सेस और प्रॉपर वर्किंग तभी मिलता है। यहाँ पर आपको अलग-अलग मशीनें मिल जाएंगी, चाहे वो जूनिपर हो, एचपी हो, अनदर डिफरेंट डिफरेंट ऑप्शंस को लेकर हो। मैं यहाँ पर लाइनेक्स इमेजेस के लिए एक ऑप्शन सेलेक्ट करता हूँ और लाइनेक्स के लिए आप यहाँ पर देख सकते हो कैसे इमेजेस डिप्लॉय करोगे और कैसे क्या करोगे। फिलहाल यहाँ पर अगर हमारे पास काली की मशीन है तो Kali Linux के लिए अगर हमारे पास कोई भी एडिशन है, कुछ भी है, तो यहाँ पर V I R T I O इसका Q E M U name यहाँ पर सजेस्ट कर रहा है और उसी के थ्रू फिर आपको इसको क्या करना है, काम कराना है। Then आप Kali Linux मशीन वगैरह को यूज़ कर पाओगे। अगर मैं आपको Kali Linux की वेबसाइट पर विजिट करूँ तो यहाँ पर क्यू ई एम यू की ऑलरेडी मशीनें अवेलेबल हैं, आप इनको डाउनलोड कर सकते हो। फॉर एग्जांपल के लिए मैं आपको दिखा देता हूँ। तो ऐसे लगभग में जितनी भी वेबसाइट्स हैं इनका ऑफिशियल डिटेल है, ऑफिशियल वेब पेज है, वहाँ पर आपको इनके प्रॉपर अपडेट मिल जाते हैं क्यू ई एम यू इमेजेस के। तो I think ये वेबसाइट लिटिल स्लो है क्या, डन। Then download पर आपको क्लिक करना है एंड यहाँ से आप वर्चुअल पर जाएंगे और ये क्यू ई एम यू फाइल को डाउनलोड कर लेंगे। तीन जी बी की फाइल है। तो डाउनलोड कंप्लीट होने के बाद क्लोज़ कर देना है और फाइनल आपको करना क्या है, Kali Linux को ऐड करने के लिए, एक्सेस करने के लिए, वो मैं आपको दिखा देता हूँ। तो हमें कुछ नहीं करना है। मैंने यहाँ पर एक और ऑप्शन ढूंढ रखा है जहाँ पर इसमें है इमेज नेमिंग क्या है क्यू ई एम यू का, तो डिफरेंट डिफरेंट टेक्नोलॉजीज़ को लेकर इनका एग्जाम्पल के लिए दिया हुआ है क्या है कैसे है, ठीक है। तो हमारे पास जो लाइनेक्स मशीन है इसका जो फोल्डर नेम है और जो भी ऑप्शंस है वो सब यहाँ से आपको मिलता रहेगा। तो नेम के लिए पूछ रहा है, कोई भी नेम आप दे सकते हो, ठीक है। और इसका जो नेम है like image name dot Q C O W two से पहले आपका एच डी ए या कहीं पर H D A, H D B ऐसा करके इस्तेमाल करना है। तो यहाँ पर दिया हुआ है V I R T I O something कुछ करके। लिनक्स के लिए मैंने यहीं पर अभी जस्ट सर्च किया था, you can see ये। बट एच डी ए से भी आप ट्राई कर लेंगे, एच डी ए से भी हमारा सारा काम हो जाता है। तो इमेज डाउनलोड होने के बाद हमारे पास कुछ इस तरीके से ये kqemu की फ़ाइल थी, मैंने एक्सट्रैक्ट कर लिया और इसके अंदर कुछ इतना बड़ा सा ये नेम है। मुझे क्या करना है, इसको रीनेम करना है और मैं इसको HDA लिख देता हूँ, ठीक है। जस्ट सेव कर दिया एंड बाकी ये नेम वगैरह मुझे कुछ नहीं करना है, इस फाइल की अभी ज़रूरत नहीं है तो मैं इसको डिलीट कर देता हूँ। एंड बस ये वाला जो है, अब मुझे Kali Linux के इस मशीन को EVE-NG पर सेशन या एक्सेस देना है, तो उसके लिए मैं सबसे पहले अपने EVE-NG को एक्सेस कर लेता हूँ। मैं S S H space root और मेरे EVE-NG मशीन का जो आईपी एड्रेस है वो दे दूँगा और यहाँ पर येस एंड then मैं इसको एक्सेस कर लिया, जो भी अप्रोप्रिएट पासवर्ड और सारी चीज़ें था वो देकर। और अब यहाँ पर आपको एडिशनल कुछ परमिशन, कुछ कमांड्स वगैरह अप्लाई करना होता है, तो वो चीज़ मैं यहाँ पर आप लोगों को डिफाइन कर पाऊँगा। तो विन एस सी पी के अंदर मैं यहाँ से एक्सेस करूँगा, like new session, new tab में आकर न्यू साइट, और साइट हमारा है यानी कि आपका जो सर्वर है उसका आईपी देना है। एसएसएच जो सिक्योर, सॉरी एफटीपी का सिक्योर वर्जन है और SFTP secure file transfer protocol. Then यहाँ पर आपको क्रेडेंशियल अप्लाई करना है एंड देन यहाँ पर लॉगिन कर देना है। लॉगिन करने के बाद एक्सेप्ट करेंगे और ये सारा ऑप्शन इस तरीके से मिलेगा। बैक करोगे आप यहाँ पर एंड ऑप्ट करके यहाँ पर आपको डेटा मिलेगा। यहाँ पर आपको मिल जाएगा यूनिट लैब एक ऑप्शन, यूनिट लैब के अंदर एड ऑन में आप आ जाएंगे और यहाँ पर आपको kqemu की फ़ाइल यहाँ पर कॉपी कर देना है। तो वो फाइल है कहाँ पर, तो मैं जस्ट यहाँ से बैक आता हूँ और मेरा जो डाउनलोड फोल्डर है इसके अंदर मैं आ गया और Kali Linux का ये जो डेटा है ये पूरा एज इट इज़ मैं यहाँ से उठाकर यहाँ पर कॉपी कर देता हूँ। अब मुझे फाइनल क्या करना है कि इसको इनेबल करने के लिए मैंने सिंपल एक कमांड रन के लिए रन कर लिया, O P T unit lab wrapper U N L dash wrapper something, पूरी कमांड्स का स्क्रीनशॉट लेकर आप इसको फिक्स कर सकते हो। फाइनली अगर राइट क्लिक करके मैं यहाँ से एक बार रिफ्रेश कर लूँ, इसको नोड वगैरह ऐड करता हूँ, लाइनक्स में यहाँ पर सेलेक्ट करता हूँ और यहाँ पर मेरा इमेज अभी भी नहीं आ रहा है, चूँकि प्रॉपर अपलोड भी है, सब कुछ है, बट अभी भी नहीं आ रहा है। तो यहाँ पर Kali Linux as it is name है, तो मैं इसको एक काम करता हूँ, रीनेम करता हूँ, ठीक है। और रीनेम में मैं यहाँ से ये चीज़ें हटा देता हूँ क्योंकि उसको रहने का कोई मतलब नहीं है। और जो काली बाद में लिखा हुआ है ना, इसको मैं हटा देता हूँ और यहाँ पर लाइनक्स हाइफन काली हाइफन और इस तरीके से सेव कर देता हूँ। रेस्ट मुझे कुछ नहीं करना है, H D A Q C O two V I R T I O A जो भी हमारा दिया हुआ था वो मैं अभी ट्राई कर लूँगा कि क्या हमें ऐसा भी नेम देना है, बाद में उसको देख लेंगे। तो अभी के लिए तो मैं एच डी ए के साथ जाता हूँ और ये टोटल परमिशन फिक्स कर लेता हूँ।
And I am hundred percent sure कि अब हमारा हो जाना चाहिए। तो दोबारा से यहाँ पर आ जाते हैं, लैब को रिफ्रेश करते हैं, नोड को लॉगिन करते हैं, लाइनक्स को सिलेक्ट करते हैं and you can see Kali का मशीन आपका इधर अवेलेबल हो गया। तो लाइनक्स हाइफन काली आपको पहले लिखना है, ठीक है। उसके बाद यहाँ पर जो भी आप इसके लिए आइकन देना चाहते हो वो दे सकते हो, इसके लिए रैम जो भी देना चाहते हो वो दे दो, सीपीयू, ईथरनेट जो भी डिटेल है ओके कर दिया और इस तरीके से ये लाइनक्स मशीन हमारा अवेलेबल हो गया। एडिट करके आप इसका आइकन वगैरह जो भी चेंज करना चाहते हो, जैसे मैं यहाँ पर आ जाऊँ और मैं अगर के से सिलेक्ट करूँ या दिस इज़ द काली, और अब मैं इसको ऐसे सेव कर दूँ तो आप देख सकते हो। राइट क्लिक करके स्टार्ट कर सकते हो और वीएनसी वगैरह आपने अगर प्रॉपर इंस्टॉल किया था तो अल्ट्रा वीएनसी यहाँ पर ये ओपन करेगा और Kali Linux की लेटेस्ट मशीन आपकी लाइव हो जाएगी।